हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Shaheen Syed, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे custard dry fruit jelly drink. बहुत ही अमेजिंग, रिफ़्रेशिंग, बहुत ही ताज़गी देने वाला और ठंडक देने वाला, हेल्दी भी होता है ये। आप इसको इफ्तार के लिए ज़रूर ट्राई करिएगा और रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए बनाते हैं ramadan इफ्तार स्पेशल doodhkasharbat। तो यहाँ पर मैंने लिया है पौना लीटर दूध। पौना लीटर यानी अगर आप कप से मेज़र करेंगे तो तीन कप दूध है ये। उसमें से पाव कप मैंने अलग निकाल लिया है। इसमें हम ऐड कर देंगे दो टीस्पून custard का पाउडर। ये vanilla custard powder है, कोई भी ब्रांड का आप ले सकते हैं। अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लें ताकि गांठें पूरी तरह से डिज़ोल्व हो जाएं। इसमें कोई गांठें दिखाई नहीं देनी चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से ये डिज़ोल्व हो गया। अब हम इसको साइड में रख देंगे। दूसरी तरफ मैंने ग्राइंडिंग जार लिया है, इसमें हम ऐड कर देंगे आठ से दस काजू, आठ से दस मैंने लिया है बादाम, कुछ केसर के धागे आपने ऐड कर लेने हैं जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है, बट इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और साथ साथ ही मैंने एक चुटकी yellow food colour ऐड किया है। इसको आपने दरदरा ग्राइंड कर लेना है, बहुत ज़्यादा फाइन नहीं ग्राइंड करेंगे। ये देखिए इसका पाउडर कुछ इस तरह से हो जाना चाहिए। अब यहाँ पर मैंने लिया है एक टेबलस्पून सब्जा, इसको तुकमलंगा या फिर basil seeds भी कहा जाता है। इसको तकरीबन दस मिनट अपने पानी में सोक कर लेना ताकि ये अच्छी तरह से फूल जाए। ये काफ़ी ठंडक देता है, तो आपने ये ज़रूर ऐड करना है। इसको ऐड करके अच्छे से मिक्स कर ले। अभी बहुत ज़्यादा गर्मी है तो उसमें आपने ये ऐड करने से आपको फ़ायदा ही होगा। तो इसको हम साइड में रख देते हैं। यहाँ पर देखिए दूध में तेज़ी से उबाला आ गया है, तो अब इसके अंदर हम condensed milk ऐड कर लेंगे। आप चाहें तो चीनी ऐड कर सकते हैं, इससे एक थिकनेस भी मिलती है और टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसके साथ आप चाहें तो मिल्क पाउडर और चीनी ऐड किया जा सकता है। अच्छी तरह से मिक्स कर लें। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे ये काजू बादाम का पाउडर जो हमने बनाया था केसर और food colour के साथ। अच्छे से मिक्स कर लें इसको। फ्लेम आपने थ्रू आउट लो ही रखना है। अब यहाँ पे थोड़ा सा उबाला आने लगा था। मैंने यहाँ पे खुशबू के लिए दो बूंद kevera essence ऐड किया है। इलायची पाउडर आप ऐड कर सकते हैं इसके जगह पे और इसको अच्छे से मिक्स कर लें, या फिर वेनीला का एसेंस। फिर हम अब इसमें ऐड कर देंगे ये custard का मिक्सचर जो हमने दूध में घोल कर रख दिया था। फ्लेम लो रखिएगा और एक हाथ से आपने चलाते जाना है ताकि ये अच्छे से घुल जाए और इसके कोई गांठें नहीं पड़े। अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें धीरे-धीरे उबाला आने लगा है और ये गाढ़ा होने लगा है। कम से कम तीन से चार मिनट आपने कुक कर लेना है लो मीडियम फ्लेम पर, ताकि ये अच्छे से गाढ़ा हो जाए, क्रीमी हो जाए और इसके अंदर जो custard powder हमने ऐड किया था वो अच्छे से पक जाए। कच्चा नहीं रहना चाहिए वरना पाउडर ही सा लगने लगता है। तो बस तीन से चार मिनट कुक करने के बाद फ्लेम लो कर लिया है, गैस का फ्लेम ऑफ कर लेंगे और अब हम इसको साइड में रख देते हैं। एक बार ये रूम टेम्परेचर पे आ जाता है तो इसको अपने फ्रिज में रख देना और इसको पूरी तरह से ठंडा कर लेना है। अब हम जेली बना लेंगे। तो मैंने यहाँ पे रेडीमेड जेली का पाउडर मिलता है मार्केट में, आप किसी भी सुपर मार्केट से ख़रीद सकते हैं। वो पाउडर बस आपने ऐड कर लेना है और उसके अंदर इंस्ट्रक्शन के हिसाब से दो कप यानी कि पाँच सौ एम एल पानी आपने ऐड करना है। आधा लीटर पानी है ये, और ऐड करके अच्छे से आपने इसको मिक्स कर लेना है।
जब ये डिज़ोल्व हो जाता है ना तो इसको थोड़ा सा ठंडा कर ले, रूम टेम्परेचर पर आने लगे तो आपने इसको फ्रीज़र में 10 से 15 मिनट रख देना है और बहुत अच्छे से ये सेट हो जाता है। ये देखिए, मिनटों में सेट भी हो गया ये। तो इसको आपने कट कर लेना है। आप इसको कभी भी बना कर रख सकते हैं, आराम से हफ्ता भर ये फ्रिज में टिक जाता है। छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। ये देखिए, जेली भी बन के तैयार हो गई है। अब हम ड्रिंक बना लेंगे। तो मैंने फ्रीज़र में से custard निकाल लिया है बाहर। इसको मैंने 15 से 20 मिनट फ्रीज़र में रख दिया था तो ये ठंडा हो गया था अच्छे से। इसमें सब्जा के बीज अच्छे से फूल गए, वो ऐड किया है और मैंने यहाँ पे जो जेली बनाई थी वो भी ऐड किया है। इतने मिक्सचर के लिए पूरा एक packet jelly का मैंने इसमें ऐड कर लिया है, क्योंकि हम ये जेली ड्रिंक बना रहे हैं तो इसमें जेली कम नहीं पड़नी चाहिए। ये जेली बिल्कुल मुंह में डिज़ोल्व हो जाती है। मैंने तो raspberry फ्लेवर की ली थी, आप कोई भी दूसरी फ्लेवर की जेली इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब हम इसको पोर कर लेंगे। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं बिल्कुल ही परफेक्ट है। इसके अंदर हमने जो ड्राई फ्रूट्स वगैरह ऐड किया था उससे एक अलग ही क्रंच आता है और टेस्टी बहुत लगती है ये पीने में। ये देखिए, इसमें जेली क्लियरली दिखाई दे रही है। देखने में भी इतना टेम्पटिंग लग रहा था ये, पीने में तो इसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग है। I am sure आपको ये वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा। आप ज़रूर ट्राई करेंगे तो मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो बस आज के लिए इतना काफ़ी है। फिर मिलती हूँ एक और नई और ताज़ा रेसिपी के साथ। तब तक इजाज़त चाहती हूँ। Thank you so much. Take care. अल्लाह हाफिज़। Bye bye.